Welcome है FARMING SIMULATOR की एक और नई वीडियो में। और जो लास्ट टाइम मैंने डेयरी सेटअप की थी तो उससे अपना पहला प्रोडक्ट मिल चुका है। तो ये अनसॉल्टेड बटर यहाँ पहला रेडी हो चुका है और ये भी 990 लीटर बटर है और 734 लीटर चीज़ है। तो ये फाइनली रेडी है बिल्कुल सेल करने के लिए, बट मैं इसे सेल करके नहीं आऊँगा, मैं इसे यूज़ करूँगा अपने बेकरी में प्रोडक्शन के लिए। तो ये 48 बॉक्सेस है और 25 केजी का एक बॉक्स है, तो उस पर लिखा हुआ भी है अनसॉल्टेड बटर 25 केजी। और बाकी अपनी मुर्गियों ने भी यहाँ पे काफ़ी सारे अंडे दिए हैं, तो ये भी काफ़ी सारे इकट्ठे हो गए हैं। ये भी मैं सेल करके नहीं आने वाला, इन्हें भी मैं यूज़ करने वाला हूँ अपनी जो है बेकरी में प्रोडक्शन के लिए। और अभी ये टोटल जो एग्स हैं ये है six thousand nine hundred forty one pieces. और यहाँ पे प्रोडक्टिविटी अपनी मुर्गियों की बिल्कुल जीरो हो चुकी है क्योंकि इनका खाना खत्म हो चुका है। मैंने लास्ट टाइम इनके फीडर में बिल्कुल खाना फुल कर दिया था, तो ये वाला फीडर मैंने बिल्कुल फुल किया था और अब ये खाली हो चुका है क्योंकि अभी काफ़ी टाइम हो चुका है। और बाकी इनके फीड की इशू नहीं है क्योंकि इनके लिए जो फीड है वो शोरगुम है और वो शोरगुम मैंने KHET में लगाई थी। शोरगुम मैंने काफ़ी सारी स्टोर भी की हुई है, तो अभी देख लेते हैं एक बार शोरगुम कितनी है अपने पास स्टॉक में। तो शोरगुम है अभी फोर थाउजेंड टू लीटर, तो शोरगुम अभी वैसे काफ़ी सारी है, अभी आज का काम तो चल जाएगा। और वैसे चिकन के फीड में नाइन थाउजेंड लीटर आ जाती है, बट अभी फोर थाउजेंड लीटर डाल देते हैं। और बाकी शोरगुम मैं खेतों में और भी लगाने वाला हूँ क्योंकि अभी मई का सीजन चल रहा है और शोरगुम लगाने के लिए बेस्ट सीजन है। और यहाँ पर अपने वीट भी जो है ग्रो होने लग गए हैं और शोरगुम लगाने के लिए मुझे सात वाले KHET खरीदने पड़ेंगे। और अभी मेरे पास बैलेंस हो चुका है कि मैं सात वाले KHET भी परचेज कर सकूँ। तो अभी एक बार देख लेते हैं कि कौन से KHET जो है कितने में मिल रहे हैं। तो ये थर्टी नाइन नंबर का जो KHET है ये मिल रहा है वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड में, तो ये भी मैं परचेज कर सकता हूँ। ये वन फोर्टी सिक्स में, तो दोनों में इसको एक परचेज कर सकता हूँ। या फिर थर्टी सेवन नंबर का तो काफ़ी ज़्यादा महंगा है, तो two lakh seventy six thousand का है। तो मेरे पास तो two lakh sixty one thousand का बैलेंस है अभी, तो ये वाला परचेस नहीं कर सकते। वैसे ये KHET काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। तो अभी एक काम करते हैं, फोर्टी टू नंबर का परचेज कर लेते हैं। ये KHET मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है, तो इसको बाय कर लेते हैं। तो अपना पहला KHET हो चुका है बाय, क्योंकि अभी जितने भी KHET थे वो पहले से मिले हुए थे। मैंने जो है पहला KHET बाय किया है। और अभी देख लेते हैं KHET को। अभी KHET में वैसे कुछ नहीं लगा हुआ है, KHET तो खाली है, कुछ लगा हुआ है। मेरे को तो लग रहा है अभी कुछ भी नहीं है KHET में। और ये वाला KHET है ये तो अभी खाली पड़ा हुआ है और इसमें ऐसी घास फूस उगी हुई है। तो वैसे तो KHET पूरा खाली है और KHET काफ़ी बड़ा भी है वैसे। तो अभी इसमें से जो घास फूस है इसको हटाने के लिए मेरे पास मशीन है ये वाली, तो इससे एक बार स्प्रे कर देते हैं। उसके बाद इसमें कल्टीवेटर चलाएंगे और उसके बाद इसमें शोरगुम लगा देंगे आज। और शोरगुम के लिए SEEDER यहाँ पे खड़ा हुआ है और कल्टीवेटर लाना है, बट पहले एक बार स्प्रे करवा देते हैं यहाँ पे। तो इस मशीन को पहले मैं अनफोल्ड कर लूँ, तो अभी ये अनफोल्ड हो रही है और थोड़ा सा इसको यहाँ पे लगा देता हूँ इधर की साइड ला के। तो यहाँ पे ठीक है, यहाँ से कर देते हैं, यहाँ से वर्कर साइन कर दिया मैंने। और मैं स्प्रे इसलिए कर रहा हूँ, वैसे तो मैं डायरेक्ट कल्टीवेटर चला सकता था और ये KHET साफ भी हो जाता, बट ऐसा कि अब बाद में ये जो फिर से घास फूस उग जाती है जैसे अपने वीट के KHET में उगी थी, तो इसलिए पहले स्प्रे करना ठीक रहता है। उसके बाद कल्टीवेटर चलाएंगे तो फिर से ये जो है ये घास वगैरह उगेगी नहीं, तो अपनी जो क्रॉप है बिल्कुल बढ़िया तरीके से ग्रो होएगी। तो भी ये वर्कर इतने यहाँ पे स्प्रे कर रहा है, इतने मैं एक और चीज़ लगा देता हूँ। तो यहाँ से मैंने थोड़े से ग्रेप्स हटा दिए हैं ताकि मैं यहाँ पे हनी बी के लिए जगह बना सकूँ। और हनी बी से काफ़ी सारा हनी मिलता है और हनी बी अपने काफ़ी सारी चीज़ों में यूज़ आने वाला है प्रोडक्शन में। तो यहाँ पे दो तीन बी हाइव्स तो लग ही जाएंगे। और बाकी अभी देख लेते हैं बी हाइव है कितने का। तो बी हाइव यहाँ पे एनिमल्स में है, और बीस का ये रहा। तो बीस के काफ़ी सारे हैं, छोटे भी हैं, बड़े भी हैं। तो अभी वैसे सबसे बड़े वाला लगाते हैं, ये नाइनटीन थाउज़ेंड यूरो का है। एक यहाँ प्लेस करते हैं बिल्कुल ना अपने चिकन कूप के पास। और इसके लिए मुझे यहाँ पे ये पैलेट लोकेशन भी लगानी पड़ेगी, तो उससे जितना भी हनी बनेगा वो पैलेट से मेरे को यहाँ पे मिल जाएगा। तो एक बी हाइव और लगा देता हूँ जिससे जो है काफ़ी सारा हनी मिल सके। तो दो बी हाइव हो गए। और अभी एक बार देखते हैं पास से, तो ये रहे अपने दोनों बी हाइव्स और जितना भी हनी इकट्ठा होगा यहाँ पैलेट से मिल जाएगा। और बाकी इसमें अंदर जो है मधुमक्खियाँ जाएंगी और हनी इकट्ठा करेंगी और बाकी यहाँ से बाहर निकलेंगी और इधर की साइड अपने सारे KHET वगैरह हैं तो यहाँ से जो है हनी इकट्ठा करके लाएंगी। तो अपना जो है हनी भी यहाँ मिलना शुरू हो जाएगा और हनी भी प्रोडक्शन में यूज़ में आने वाला है। और अभी एक बार KHET में देख लेते हैं, KHET में वहाँ पे उसने स्प्रे कर दिया होगा तो मुझे एक बार कल्टीवेटर चाहिए होगा। कल्टीवेटर यहाँ पे रखा हुआ है तो एक TRACTOR ले लेते हैं, ये वाला TRACTOR ले लेता हूँ, उसमें कल्टीवेटर अटैच कर लेता हूँ। तो अभी KHET में पहले कल्टीवेटर लगाना पड़ेगा। तो कल्टीवेटर रखा हुआ है यहाँ पे, ये रहा कल्टीवेटर। कल्टीवेटर एक बार अटैच कर लेते हैं। तो ये रहा अपना कल्टीवेटर, और कल्टीवेटर काफ़ी ज़्यादा छोटा है ये। तो अभी तो अपने पास KHET दो ही हैं, तो अभी कल्टीवेटर ये छोटे वाला ठीक है, बट जब मैं बाद में ज़्यादा KHET ले लूँगा तो मुझे बड़े वाला कल्टीवेटर चाहिए होगा। और ये तो काफ़ी ज़्यादा छोटा है, इससे जो है फोर टाइम्स फाइव टाइम्स बड़े कल्टीवेटर भी आते हैं। तो अभी एक बार लेके चलते हैं, वहाँ सामने मेरे को दिख रहा है मशीन ने स्प्रे कर दिया है। तो ये वाला KHET अभी भी परचेज किया है, बट ये KHET अभी कल्टीवेशन के लिए प्रॉपर नहीं है, तो इसमें मुझे कुछ टाइम के लिए लाइम स्प्रेड करना पड़ेगा और लाइम स्प्रेड करके इसमें छोड़ना पड़ेगा, तब ये KHET प्रॉपर जो है रेडी होगा। और लाइम स्प्रेड करने के लिए मेरे को लाइम स्प्रेडर लाना पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, कल्टीवेटर तो यहीं छोड़ते हैं और एक बार शॉप पे चलते हैं और वहाँ से मैं स्प्रेडर और लाइम परचेज करके लेके आता हूँ। तो कल्टीवेटर तो यहीं छोड़ दिया और एक बार चलते हैं अभी शॉप पे जल्दी से। और अभी यहाँ पे आगे हैं, अभी देख लेते हैं यहाँ पे स्प्रेडर कितने का आ रहा है। ये फर्टिलाइजर स्प्रेडर होता है ये वाला, इससे मैं फर्टिलाइजर स्प्रेड कर सकता हूँ। और यहाँ पे जो है ये लाइम का आ रहा है तो लाइम भी स्प्रेड कर सकता हूँ। और लाइम स्प्रेड करने से KHET की जो है यील्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। जो लाइम को जो है पहले KHET को रेडी करने के लिए स्प्रेड किया जाता है। तो अभी एक ये वाला है और एक ये वाला है, तो अभी छोटे वाले से अपना काम चल जाएगा। छोटे वाला ले लेते हैं और ये भी लीज पे ही लेने वाले हैं, तो ये ठीक है। इसमें बाकी एक्सटेंशन में कुछ ऑप्शन है, तो एक्सटेंशन में ओके, तो ये थोड़ा सा इसका कैपेसिटी बढ़ जाएगी। आ, नहीं इतना नहीं चाहिए, ये वाला ठीक है। बाकी लीज पे लेना है, थोड़े टाइम के लिए यूज़ करना है, उसके बाद वापस कर देंगे। तो इसको लीज पे ले लिया, लीज पे कॉस्ट कर रहा है two thousand two hundred ninety five euros, तो ये ले लिया। और बाकी इसके लिए लाइम परचेज करना है, तो यही लाइम है यहाँ पे, एक लाइम का ये वाला बॉक्स परचेज कर लेते हैं। और उसके अलावा मुझे एक चीज़ और परचेज करनी थी, इसके अलावा आते हैं स्लरी टैंकर्स, ये वाले स्लरी टैंक्स जो है। और इससे क्या है, जो अपने COW में काफ़ी सारी स्लरी इकट्ठी हो गई है, मतलब जो मैंने स्ट्रो डाली थी और जो काउस ने उसका स्लरी बना दिया है, तो उसको मैं अपने KHET में डाल सकता हूँ, स्प्रे कर सकता हूँ ऐसा फर्टिलाइजर, जिससे अपनी क्रॉप्स की ग्रोथ काफ़ी अच्छी खासी हो जाएगी। और अभी मैंने वीट तो लगाई रखे हैं, तो वीट के FIELD में उस स्लरी को डाल सकता हूँ वहाँ से। और तो इसके लिए टैंकर आते हैं स्लरी वाले, एक तो ये है, ये है, अभी इसमें भी छोटे वाला ही लेते हैं, तो ये वाला देख लेते हैं।
तो अभी ये वाला स्लरी टैंक जो है छोटा ये ठीक है और ये कम कॉस्ट में मिल रहा है और ये मिल रहा है नाइनटीन हंड्रेड ट्वेल्व यूरोस में तो ये वाला ले लेते हैं। और बाकी खाली स्लरी टैंक से काम नहीं चलेगा, इसके पीछे मुझे डिस्ट्रीब्यूटर भी अटैच करना पड़ेगा। तो ये रहा डिस्ट्रीब्यूटर जिससे जो है स्लरी पूरी स्प्रे होगी खेतों में। तो ये वाला वैसे टेन थाउज़ेंड यूरो का इसको मैं परचेज भी कर सकता हूँ, बट अभी ठीक है इसको बाद में परचेज करेंगे, इसको भी लीज पे ले लेते हैं। तो फाइव हंड्रेड टेन यूरो का आ गया, तो ये सफिशिएंट है। और बाकी मैंने एक और चीज़ देखी यहाँ पे कार्स के सेक्शन में, यहाँ पे एक महिंद्रा की ये वाली एटीवी है, तो ये भी काफ़ी अच्छी लग रही है और ये काफ़ी सस्ती भी है, मतलब ये सिर्फ सेवनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड यूरो की है और इसका नाम है महिंद्रा रिट्रीवर वन थाउजेंड। और ये महिंद्रा की है तो ये तो परचेस करनी बनती है, तो उसको तो मैं बाय कर रहा हूँ, उसको लीज पे लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि तो मुझे रखनी है अपने पास। तो इसको बाय कर लेते हैं, ये भी हो गई। तो अब भी जो है देख लेते हैं अपना सारा सामान, और अभी काफ़ी सारा सामान मैंने परचेज कर लिया है। तो ये अपना स्लरी का जो है डिस्ट्रीब्यूटर है, ये स्लरी टैंक है और ये जो है स्प्रेडर है लाइम के लिए, लाइम यहाँ पे है। और ये अपनी महिंद्रा की रिट्रीवर वन थाउजेंड। एक बार इसको थोड़ा चला के देखते हैं। और वैसे इसमें शायद कलर की ऑप्शन भी होएगी और मैंने ध्यान नहीं दिया, बाकी बाद में देख लेंगे कलर वलर तो उसका चेंज कराने के लिए। एक बार ये अंदर से कैसी दिख रही है अंदर से देखिए, और अंदर सामने इसमें टच स्क्रीन लगी हुई है और है तो काफ़ी ज़्यादा रफ एंड टफ। और गियर इसके सामने है, उसमें ऑटोमेटिक गियर है। तो एक बार चला के देखते हैं। और बाकी इसमें पीछे अटैचमेंट भी है, इसमें पीछे शायद मैं चीज़ें अटैच भी कर सकता हूँ। एक बार स्लरी टैंकर को ही अटैच करके देख लेता हूँ। और स्लरी टैंकर इससे अटैच हो गया, बट इतनी छोटी सी है, इसको खींच पाएगी? ये तो उसको खींच पा रही है, मतलब काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और अभी स्लरी टैंकर के साथ मुझे स्प्रेडर भी अटैच करना है, तो एक बार देख लेते हैं क्या होता है, इससे काम चल जाए।
One hour later.
तो भी ये तो अटैच हो गई, बट ये मैंने टैंकर ना गलत वाला परचेज कर लिया है। इस वाले टैंकर से मैं खाली स्लरी ट्रांसपोर्ट कर सकता हूँ, स्लरी को जो है स्प्रेड नहीं कर सकता, तो वो दूसरे वाला टैंकर है वो परचेज करना पड़ेगा। तो अभी इस वाले टैंकर को तो वापस कर देते हैं, वैसे भी लीज पे लिया हुआ है तो परचेज तो क्या नहीं, इसको यहीं से वापस कर देते हैं अभी। और इसका कोई बिल will भी इतना लगेगा नहीं क्योंकि यूज़ तो हुआ ही नहीं है। तो एक मिनट इसको वापस करता हूँ मैं यहाँ से। तो ये वाला है और इसको कर देते हैं रिटर्न, और अभी दूसरे वाला परचेज कर लेते हैं। इस वाले टैंकर का मैंने देखा बाद में, तो खाली मैं इससे जो है स्लरी को यहाँ से वहाँ ले जा सकता हूँ, खेतों में डाल नहीं सकता। और इसमें पीछे डिस्ट्रीब्यूटर लग जाएगा। तो ये रहा स्लरी टैंकर, ये वाला फर्टिलाइज करने के लिए है, ये भी ठीक है। वैसे ये वाला ले लेते हैं, ये ठीक लग रहा है। और इसको ले लेते हैं लीज पे, और अभी इसके पीछे अटैच कर लूँगा मैं डिस्ट्रीब्यूटर। ये आ गया दूसरे वाला, और ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, इसको तो मुझे नहीं लगता कि ये खींच पाएगी। हाँ, बट इसको ज़रूर खींच लेगी, ये छोटा है। तो जो महिंद्रा रिट्रीवर है उसको इससे अटैच कर लेंगे और इस वाले को TRACTOR से अटैच कर लेते हैं। ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और वो गाड़ी काफ़ी ज़्यादा छोटी है, तो इतना भी नहीं है कि वो उसको खींच पाए। और वैसे खींच भी लेगी तो बट प्रॉपर काम नहीं कर पाएगी। और अभी ये पीछे डिस्ट्रीब्यूटर है, तो ये मुझे टैंक के पीछे अटैच करना है, इसको भी अटैच कर लेते हैं टैंक के पीछे।
और ये पीछे हो गई इसमें अटैच। तो पहले इसको लेके चलते हैं एक बार FARM पे और इसमें स्लरी लेके खेतों में मैं स्प्रेड करना शुरू करता हूँ। और वीट वाले खेत में स्लरी देनी है क्योंकि उसको फर्टिलाइज करना है अभी, और बाकी फिर बाद में आके लाइम वाले को भी ले जाएंगे। और ये टैंकर काफ़ी ज़्यादा बड़ा है तो ये TRACTOR अभी तो पुल कर पा रहा है इसको ईजिली, बट अगर पीछे स्लरी भरी होगी तो शायद थोड़ा सा इस पर लोड पड़ेगा, तो देख लेंगे। अगर ज़्यादा लोड पड़ा तो अपने पास दूसरा वाला TRACTOR भी है। और स्लरी फिल करने के लिए मेरे को यहाँ पे इस वाले पाइप के नीचे खड़ा करना पड़ेगा इसको। तो बाकी यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे तो पोजीशन ठीक लग रही है, इधर से तो फिल हो जाना चाहिए। हाँ स्लरी इसमें आने लग गई, अब बस स्लरी को ले जाना है और अपने वीट वाले खेतों में स्प्रेड कर देना है। तो ये काफ़ी सारी स्लरी थी, अपना टैंकर फुल हो गया। एक बार देख लेते हैं कि अभी और कितनी स्लरी बची हुई है। तो अभी तो स्लरी काफ़ी सारी और बची हुई है, तो स्लरी का ठीक है, स्लरी तो काफ़ी सारी प्रोड्यूस हो रही है, तो अपने खेतों को जो है सही से फर्टिलाइज़र मिल जाएगा, और वो भी ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है बिल्कुल एकदम। और बाकी यहाँ पे ये ऊंचे नीचे के चक्कर में TRACTOR मेरे को लगता है फिर से फंसने वाला है। तो ये TRACTOR फंस गया मेरे को लग रहा है, ये स्लरी के बाद में इसमें काफ़ी ज़्यादा वेट हो गया है, तो ये TRACTOR इसको नहीं खींच पाएगा जहाँ तक मेरे को लग रहा है। तो एक काम करते हैं, TRACTOR हटा देते हैं। तो इसको तो हटा दिया, एक मिनट TRACTOR को हटाऊँ। दूसरा TRACTOR है मेरे पास, वो ज़्यादा पावरफुल है, उसको लेके आते हैं। इसको तो यहीं पे पार्क कर देते हैं। तो ये यहाँ पे ठीक है। और एक बड़े वाला TRACTOR है मेरे पास, वो खड़ा सामने, उस वाले TRACTOR को ले लेते हैं, वो उसको ईजिली जो है निकाल लेगा। ये TRACTOR काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, उससे तो पावरफुल है। वो TRACTOR छोटे साइज़ का है तो उसमें इतना पावर है भी नहीं कि वो इतने इस बड़े टैंकर को जो है खींच पाए। वो तो खाली टैंकर को यहाँ तक ले आया था, बट अभी टैंकर भरा हुआ है तो उस पर काफ़ी ज़्यादा लोड पड़ रहा है। और इस वाले से अटैच करते हैं, फटाफट निकल जाएगा। तो इसको अटैच करने के लिए मुझे थोड़ा टेढ़ा करना पड़ेगा इसको यहाँ से, क्योंकि ये ऊंचे नीचे पे खड़ा हुआ है अभी ना। हाँ ये हो गया अटैच। अब ये तो उसको ईजिली निकाल लेना चाहिए इसे। इसने तो इसको बिल्कुल ईजिली निकाल लिया, बट पीछे से थोड़ा टच हो गया। एक मिनट थोड़ा सा घुमा के लेके चलते हैं थोड़ा सा इसको, मैं रिवर्स में ले लेता हूँ, एक काम करता हूँ इसको ना। तो इसने इसको बिल्कुल ईजिली निकाल लिया है और थोड़ा सा अटक रहा है कहीं पे, कहाँ पे अटका, निकल जाएगा ईजिली। हाँ निकल गया, निकल गया। और वेट काफ़ी ज़्यादा हो गया है, पीछे बीस हज़ार लीटर स्लरी है। अब इसको स्प्रेड करना है यहाँ पे ऐसा फर्टिलाइज़र इस वाले खेत के अंदर, तो यहाँ सीधा कर लेते हैं इसको। और एक बार मैं इसको अनफोल्ड भी कर लूँ पीछे से, देखते हैं कितना कवर करेगा।
तो ये स्लरी यहाँ खेतों में लगना स्टार्ट हो गई है और यहाँ पे मैं वर्कर असाइन कर देता हूँ, वर्कर देख लेगा इसको। ठीक है, ये वर्कर मैंने लगा दिया है यहाँ पे। और बाकी बस शॉप पे फिर से चलना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे अपना जो है एटीवी खड़ी हुई है और जो है वहाँ पे लाइम के लिए जो स्प्रेडर है वो लिया है, वो खड़ा हुआ है। तो दोनों को लेके आते हैं एक बार चल के। तो ये रही अपनी एटीवी और इसको इसके अटैच कर लेना है। और वैसे तो इसको ईजीली ये खींच लेगा, बट देख लेते हैं फिर भी एक बार। तो हो गया ये अटैच और इसमें भी लाइम रिफिल करना है तो लाइम के पास ही खड़ा हुआ है तो लाइम भी रिफिल कर लेते हैं। तो लाइम भी इसमें रिफिल होना शुरू हो गया है। अभी देखते हैं पूरा लाइम कितना आता है इसके अंदर, उसके बाद कितना वेट होता है। और वैसे एक बार खेत में भी ट्राई करेंगे कि ये जो अपनी महिंद्रा रिट्रीवर है, ये खेत में भी इसको खींच पाती है या नहीं खींच पाती। तो लाइम की कैपेसिटी तो काफ़ी सारी है, बट मैंने अभी 2000 लीटर ही लिया था, तो इतना ही काफ़ी है। लेके चलते हैं एक बार, देखते हैं खेत में स्प्रेड करके। और ये एटीवी बिल्कुल छोटी है, इस पीछे पीछे स्प्रेडर लगा हुआ है इसके सामने, बट फिर भी इसको इजीली पुल कर पा रही है। तो मे भी हो सकता है इस गाड़ी में पावर काफ़ी ज़्यादा हो, या फिर जो है पीछे मैंने लाइम इतना कम भरा है तो ज़्यादा वेट है ही नहीं। और इस गाड़ी में पीछे लोडिंग कैपेसिटी भी है, तो मैं जैसे एग्स वगैरह कुछ सेल करनी होगी या हनी सेल करना होगा, छोटे मोटे आइटम तो उसमें पीछे रख के ले जा सकता हूँ। और बाकी इसको देखते हैं अभी खेत में कितना काम कर पाती है या नहीं कर पाती है। तो अभी वैसे यहाँ तो लगा दिया, अब वर्कर को असाइन कर देते हैं। और ये तो सही काम कर रही है, खेत में सही से स्प्रेड कर रही है, तो काफ़ी सही है। मल्टीपर्पज़ गाड़ी है ये, एक्चुअल में ये है मल्टीपर्पज़ गाड़ी ना, कि इससे जो है सामान भी लोड कर सकते हैं, कहीं लेके जा भी सकते हैं, तेज़ भी चल सकती है, और जो है यहाँ पे खेत में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ठीक है, ये लाइम को पूरा स्प्रेड करने देते हैं, वर्कर यहाँ साइन कर दिया है, ठीक है, ये सही से ऐसा कर देगा यहाँ पे। और बाकी मुझे लग रहा है बाद में जो है पत्थर भी उठाने पड़ेंगे एक बार, तो अभी लाइम स्प्रेड करने के बाद कुछ देर खेत को छोड़ना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे मैं कुछ क्रॉप वगैरह लगा सकता हूँ। बाकी मैंने दोनों खेतों में वर्कर तो लगा ही दिए हैं, और बाकी काउस भी मिल्क सही दे रही हैं, मुर्गियों से सही अंडे मिल रहे हैं, और वहाँ पे अपना बटर भी सही मिल रहा है। अब बस बेकरी लगाने के लिए सब कुछ रेडी है। और अब मैं सोच रहा हूँ कि नेक्स्ट वीडियो में मैं जो है यहाँ पे बेकरी लगा दूँ, ताकि अपनी ब्रेड वगैरह का प्रोडक्शन भी स्टार्ट हो सके। बाकी आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।